नमस्कार दोस्तों, मैं गिरिजा शंकर पांडे और अपने YouTube channel healthy kidney में आपका स्वागत करता हूं। जैसे आपने मेरा जो ये टैगलाइन और जो मेरी ये हेडिंग पड़ी होगी, आयुष्मान कार्ड से किडनी ट्रांसप्लांट और किडनी पेशेंट को क्या क्या बेनिफिट मिलता है और किन्हें किन्हें ये बेनिफिट मिल चुका है, आज मैं इन सब की पूरी डिटेल की सारी की सारी कॉपी इस मेरे पास मोबाइल में है और मैं ये सब चीज़ें के बारे में आज आपके साथ एक जो सरकार ना हम लोगों के साथ एक झूठा वादे करती है, मैं प्रूफ के साथ कह सकता हूं कि किसी भी किडनी पेशेंट को मात्र 1 या 2% होंगे या 5, 2, 2, 3%, 4%, इससे ज़्यादा कोई किडनी पेशेंट नहीं होगा जिसे आयुष्मान कार्ड से कोई बेनिफिट मिला होगा या आयुष्मान कार्ड के जरिए उसका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ होगा या आयुष्मान कार्ड के जरिए उसे dialysis फ्री मिल रही होगी। मात्र 2 ही 4% लोग हैं जिन्हें ये सुविधा मिल रही होगी और वो भी मुझे नहीं पता वो कहाँ पे हैं, उन्हें मिल रही है कि नहीं मिल रही, क्योंकि मेरे जो मैसेज आए थे मेरे वीडियो में सब ने कहा कि सर ऐसा कुछ नहीं है। आंध्र प्रदेश से, उत्तर प्रदेश से, एमपी से, ग्वालियर से, पंजाब से, राजस्थान से पर्सनली मुझे व्हाट्सअप किया, मैसेज किया कि सर आप आयुष्मान कार्ड के बारे में पता कीजिए, क्या ये गवर्नमेंट जो ये बोलती है कि आयुष्मान कार्ड की बेनिफिट ये सबको मिल रहे हैं, भैया सबको नहीं मिल रहे। अगर आप गूगल पे भी सर्च मार के देखेंगे तो उनका एक पैरामीटर है और वो किस किस को ये सुविधा दे रहे हैं। ये गवर्नमेंट जो मैनिफेस्टो जारी करती है, जितनी भी ये इलेक्शन में हर साल हर पार्टी अपना मैनिफेस्टो देती है, तो क्या किडनी पेशेंट के लिए कोई मैनिफेस्टो जारी को नहीं कर सकता? अरे भैया, क्या 140 करोड़ में से 100 करोड़ का किडनी ट्रांसप्लांट पेशेंट है या किडनी पेशेंट है? कुछ हैं 1-2% पूरे मान के चलो, 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ होंगे, लेकिन उनके लिए भी तो सरकार को कुछ सोचना चाहिए। बीमारी इतनी गंभीर है, खर्चा इतना गंभीर है, एक आम आदमी अगर इस बीमारी से ग्रसित हो जाता है, किडनी की प्रॉब्लम से पीड़ित हो जाता है, उसकी पूरी जिंदगी, या अगर वो घर से सामर्थ्य है या उसके पास पैसे वाली घर से उसे फिजिकली, मेंटली या फाइनेंशियली उसे सपोर्ट मिल रही है, तो वो इस फाइट से लड़ सकता है। दोस्तों, मैं सरकार से हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी, आप एक ऐसी घोषणा कीजिए कि जितने भी ये किडनी पेशेंट हैं, भारत सरकार द्वारा उनको आजीवन मुफ्त दवाई, मुफ्त इलाज, मुफ्त ट्रांसप्लांट का खर्चा, दिया जाए तो हम जितने भी पेशेंट हैं हम पे आप एक ऐसा उपकार करेंगे जो हम आप लोगों का इस क्या कहते हैं उससे ऋणी रहेंगे। मैं तो हमेशा सरकार से कहता हूँ कुछ ऐसी पॉलिसी लाइए, कुछ ऐसा कार्ड बनाइए, जैसे आयुष्मान कार्ड बनाया आपने, बीपीएल कार्ड बनाया, बीपीसीएल कार्ड बनाया। भैया मेरा समस्या ये है कि मैं एक बार गया भी, एसडीएम से मिला भी, डीएम से मिला भी, उन्हें बताया कि मैं किडनी ट्रांसप्लांट पेशेंट हूँ। तो वो पूछते हैं भैया राशन कार्ड में कितने लोग हैं आपके? मैं सर हम तो 3 यूनिट हैं बस, मैं, मियाँ, मेरी वाइफ और मैं, एक मेरा बेटा। कह रहे देखो आयुष्मान कार्ड उनका बनेगा जिनके राशन कार्ड में 6 लोगों का नाम है। अब मैं राशन कार्ड वाले से मिला, वो भी मेरे से कहता है जिसका राशन कार्ड में 6 लोगों का नाम है उनका आयुष्मान कार्ड बन रहा है। और एक चीज़ और मैंने देखी दोस्तों, लेटर भी लिखा मैंने, सब कुछ किया, मेरे एक चीज़ समझ में नहीं आती कि जो राशन कार्ड पे जिनकी 6 यूनिट है उन्हीं का ही आयुष्मान कार्ड बनेगा, जिनकी कम यूनिट है उनका आयुष्मान कार्ड क्यों नहीं बन रहा? तो ये गवर्नमेंट क्या मतभेद करना चाहती है? आप ना बनाओ हमारा आयुष्मान कार्ड, हम किडनी पेशेंट का एक अलग से कार्ड बना दो ना आप, जिसमें हमें मुफ्त दवाई, मुफ्त इलाज, मुफ्त हॉस्पिटल की सुविधा मिल सके। किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में इतने इतने मैनिफेस्टो जारी कर देते हैं, फ्री राशन, फ्री पानी, फ्री शिक्षा, फलाना ढिकाना सब कुछ फ्री। अरे जो बेचारा किडनी से पेशेंट बीमारी से ग्रसित है, जो हफ्ते में 2-2 बार dialysis करवा रहा है, 3-3 बार dialysis करवा रहा है, उसका खर्चा कैसे होगा? डाटा आप लोगों को नहीं मिल पा रहा तो मैं डाटा आपको पूरे ऑल ओवर इंडिया का प्रोवाइड करवा सकता हूँ। गवर्नमेंट चाहे तो क्या नहीं करवा सकते दोस्तों, उनको पास डाटा तो सब मिल जाएगा, हर प्राइवेट हॉस्पिटल से डाटा निकलवा ले, हर सरकारी हॉस्पिटल से डाटा निकलवा ले, क्योंकि dialysis वही करवाएगा जो एक्चुअली बीमार है, जिसको किडनी की पेशेंट की प्रॉब्लम है, किडनी फेल हो चुकी है, स्टेज 5 क्रॉस कर चुका है। dialysis आम आदमी तो करवाएगा नहीं, उसका फायदा तो लेगा नहीं, कोई फर्जी तो dialysis करवाने जाएगा नहीं ना, वो अपने नीडल अपने हाथ में लगवाए बड़े बड़े और उसके बाद वो dialysis बैठ जाए और गवर्नमेंट को बिल दे दे कि आप एक कार्ड बनवा दो भैया, एक प्राइवेट हॉस्पिटल इतने सारे खुले जा रहे हैं उसमें ही dialysis फ्री करवा दो। dialysis फ्री नहीं करवा सकते, कम से कम उस पर सब्सिडी दो कार्ड पे, हर साल उसे रिन्यूअल कर दो 5 लाख का। जैसे आप आयुष्मान कार्ड बना रहे हो, 5 लाख के उसमें हर साल डाल दो, आदमी अपना कहीं भी प्राइवेट हॉस्पिटल में करवा ले, खत्म हो जाएगा, फिर वो बिल एप्लीकेशन लगा के फिर उसे रिन्यूअल करवा दो आप। ये सुविधा आप देख क्यों नहीं रहे सरकार से, मेरा ये क्वेश्चन है। अभी न्यूज़ में भी गया था, पिछली वीडियो मैंने आप लाइव में आके मैंने बताया था, तो वहाँ भी मैंने ये क्वेश्चन उठाया था कि किडनी पेशेंट को गवर्नमेंट के द्वारा जो ये बताते हैं कि ये मिल रहा है, कहाँ मिल रहा है यार, मैं समझ में नहीं आ रहा। आयुष्मान कार्ड का मैं अब आपको लाइव डेमो दिखाने वाला हूँ। देखो आप गूगल पे जाके देखना है दोस्तों, आयुष्मान कार्ड के बेनिफिट सीधा लिखना आयुष्मान, मैं लिख के दिखा रहा हूँ, मैं एक एक चीज़ आपको आज संक्षेप में क्लियर करने वाला हूँ। आयुष्मान कार्ड, ये आयुष्मान कार्ड डालने के बाद मैंने लिखा किडनी पेशेंट, ठीक है। अब इसमें जैसे आप डालोगे, इसमें लिखा है BPCL Ayushman card Arogya Karnataka. क्या आयुष्मान कार्ड dialysis को कवर करता है? इसमें लिखा है आयुष्मान भारत आरोग्य कर्नाटक, कर्नाटक में देखो दोस्तों 28 मार्च 2022 का है, BPL card धारकों को हर महीने dialysis 12 मुफ्त कर दिया जाएगा। अरे कोई ब्राह्मण है, ठाकुर है, क्या वो गरीब नहीं हो सकता? ये BPL, फिर वही BPL शब्द लिया है। बीमारी क्या देख के आती है किसी को, अमीर गरीब को? dialysis के लिए कौन पात्र है? क्रोनिक किडनी रोगी और उपचार, ये तो सबको पता है, dialysis वो करवाएगा जिसकी किडनी खराब है। आयुष्मान कार्ड फ्री है क्या? क्या आयुष्मान भारत स्वास्थ्य कार्ड मुफ्त है? हाँ, पात्र लाभार्थी के लिए आयुष्मान कार्ड मुफ्त है और निःशुल्क है, लेकिन कहाँ इलाज करवाए dialysis वाला जाके? कर्नाटक में जाके करवाए। यूपी में कौन सा प्राइवेट हॉस्पिटल है जहाँ पे dialysis आयुष्मान कार्ड से फ्री में हो रही है? पंजाब में, चंडीगढ़ में हो रही है, वो भी PGI में हो रही है, प्राइवेट में क्यों नहीं होती? क्वेश्चन तो बहुत है दोस्तों। dialysis के 4 से 15 हजार रुपये खर्चा है। अब एक चीज़ और मैं इससे पूछता हूँ, जैसे हम गूगल पे डालते हैं आयुष्मान कार्ड में, एक चीज़ मैंने और मैं इनके कस्टमर केयर भी बात किया था आयुष्मान कार्ड वाले से, मैंने बोला सर मेरा किडनी ट्रांसप्लांट इतनी तारीख को हुआ है और क्या मैं ये आयुष्मान कार्ड के जरिए मुफ्त दवाई ले सकता हूँ? उन्होंने कहा नहीं, आप ले नहीं सकते। मैं क्यों? कह रहे ये कोई पॉलिसी नहीं है। तो ऐसा कौन सा कार्ड गवर्नमेंट ने बनाया है जिसके जरिए हमें मुफ्त किडनी ट्रांसप्लांट के बाद मेडिसिन मिले? जो किडनी बीमारी पेशेंट है उनको मुफ्त मेडिसिन मिल सकता है, ऐसा कोई कार्ड है गवर्नमेंट के पास? मैं चाहता हूँ ये वीडियो मेरी बहुत दूर तक जाए, जितने भी ये हमारे सरकार में बैठे हैं ऊंचे पद पे हेल्थ मिनिस्टर, वो ताकि इस चीज़ को नोटिस करें, इसके बारे में कुछ सोचें। विदेशों में तो देखने इतना अच्छा अच्छा रिसर्च हो रहा है और आर्टिफिशियली किडनी के ऊपर, हमारे इंडिया में कहीं आर्टिफिशियल किडनी के ऊपर कोई रिसर्च टीम बैठी है या आर्टिफिशियल किडनी बना रही है कि नहीं बना रही है? इसका जवाब कौन देगा? धमकी भरे और मैसेज आ जाते हैं, यार तुम ये क्या क्या बोलते रहते हो सरकार के ऊपर। क्यों नहीं बोलूँ भाई, मैं पीड़ित हूँ उस चीज़ से, मेरे जैसे लाखों लोग हैं जो उस चीज़ से पीड़ित हैं। फाइनेंशियली कंडीशन इनकी ठीक नहीं है, यूरिन में हल्का सा इन्फेक्शन होता है, पूरा माइंड डिस्टर्ब हो जाता है, यार अब क्या होगा, यूरिन में इन्फेक्शन हो गया, किडनी खराब तो नहीं हो गई, किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है।
छोटी छोटी चीज़ हम लोगों को सोचने में मजबूर कर देती है, परेशान कर देती है। लेकिन सरकार पता नहीं क्या मैनिफेस्टो जारी कर देती है। अब कोई मुझे एक नोएडा में एक हॉस्पिटल ऐसा बता दो यूपी में, जहाँ में कोई मेरा कोई ऐसा कार्ड या सरकार ऐसी हमें फैसिलिटी दे दे कि हमें मेडिसिन फ्री मिल जाए, जॉब दे दे कोई किडनी ट्रांसप्लांट वाले, गवर्नमेंट एक जॉब ही निकाल दे कि भाई आप पार्ट टाइम ये जॉब करो और आपको मेडिसिन दे, दवाई ववाई सब फ्री मिलेगी, आपकी फ्यूचर सेफ है, आपके बच्चे सेफ है। कुछ नहीं है, कहीं नहीं है दोस्तों। मैंने सब कुछ सर्च कर लिया। अगर आपको कहीं भी कुछ मिलता है आयुष्मान कार्ड से रिलेटिव, आप बताइए। आप पटवारी के पास जाइए, वो पटवारी बोलेगा कि लेखपाल से मिलिए, लेखपाल बोलेगा मेरे हाथ में नहीं, लेखपाल तहसीलदार एक लेटर लिख देगा कि हाँ भैया ये मेरे हाथ में नहीं है, आप जाके वहाँ से अपील कीजिए। हम लोग बस अपील करते रहते हैं और उसका कुछ होता नहीं है। जब मेरा किडनी ट्रांसप्लांट होने वाला था तो हमें भी लेके गए थे वहाँ पे कि जाइए और ये लेटर लिखवा लीजिए एमएलए से, और एमएलए राहत कोष फंड से आपको इतने फलाना फलाना राशि मिलेगी। चलो भैया हम भी वो ही गए, एमएलए फाइनल गए फंड में, वहाँ अपना नाम वाम लिखवाया मैंने अपना, बाकायदा बताया भैया ये बीमारी इतने दिन से परेशान हूँ, मेरे ससुर जी ने मुझे किडनी देने को तैयार है, बस मेरे पास पैसे की थोड़ी ज़रूरत कम पड़ रहा है, मेरे पास पैसा नहीं है, तो हमें कुछ मदद की जाए। उन्होंने आश्वासन दे दिया, बस आप निश्चिंत रहिए, एक हफ्ते के अंदर पैसा आ जाएगा आपके अकाउंट में। हॉस्पिटल में जहाँ पर ट्रांसप्लांट करवा रहे हो वहाँ का डाटा, वहाँ के ये फॉर्म वार्म फलाना ढिकाना सब ला के हमने दिए। 10-15 दिन दौड़े, ला ला के जमा किए। पता चला कि भैया वो कोई वहाँ पे जवाब नहीं, उस पर ऑनलाइन चेक करे, जन सुनवाई पे चेक करे, इस पे चेक करे, उस पर चेक करे, कुछ मिला नहीं। जब किडनी ट्रांसप्लांट हो गया 2022 में फ़ोन आता है लेखपाल का कि आपका फंड के लिए बातचीत चल रही है। 2018 में किडनी फेल हुई थी, 2022 में उनका फ़ोन आता है। सोचो 4 साल के बाद ये कार्रवाई होती है, 4 साल में आदमी चल बसे इंतजार इंतजार में। कितने पेशेंट ऐसे डायलिसिस बेचारे जो इंतजार में चले जा रहे हैं कि कहीं से उन्हें किडनी मिलेगी, कोई किडनी डोनेट कर रहा है, डोनेट करने वाला है लेकिन उनके पास पैसे नहीं है। सरकार को तो कुछ तो ऐसा करना चाहिए कि जो भाई डोनेट करने वाले हैं उनके पास कुछ सुविधा दे दे कि उनको कोई ना कोई फंड प्रोवाइड करवा दे 10-20 लाख रुपए का, या कोई कार्ड बना दे। 5 लाख का आप कार्ड बनवा रहे हो तो ये तो हमें तो इससे कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा आयुष्मान कार्ड से। पता नहीं क्या चलेगा दोस्तों, कुछ समझ में नहीं आता। लेकिन हकीकत तो ये है, जो जिस कष्ट में जी रहा है, जो किस कष्ट में मर रहा है, उसका कोई निवारण नहीं करने वाला है। अगर आपके पास पैसा है तो आप बीमारी से लड़ सकते हैं, अन्यथा आप भी मेरी तरह संघर्ष कीजिए। एनजीओ जाइए, यहाँ जाइए, वहाँ जाइए, उनसे मिलिए, कुछ फंड मिल गया, कुछ रिश्तेदार से मांग लिए, कुछ पड़ोसी से, कुछ उससे अपनी दवाई लीजिए, अपना जीवन यापन कीजिए। नौकरी मिलना बड़ा कहते मिल जाती बड़े आसानी से, बहुत आसानी से नहीं मिलती नौकरी भी, धक्के खाने पड़ते हैं। पढ़ा लिखा होगा तो कर भी लेगा बेचारा, अनपढ़ आदमी क्या करेगा। एक कुम्हार है, उसकी ट्रांसप्लांट हुआ, बेचारा अभी भी कुम्हार का काम करता है, क्या करे, मजबूरी है।
मैं तो सरकार से फिर से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन करता हूं कि आप कुछ ऐसा सिस्टम बनाइए कि किडनी ट्रांसप्लांट पेशेंट को, dialysis पेशेंट को, किडनी फेलियर को, जो dialysis पे है कम से कम उसकी dialysis किसी सब प्राइवेट हॉस्पिटल में फ्री कर दें, उसकी दवाई फ्री कर दें। क्योंकि dialysis पे आदमी 10 साल, 15 साल, 20 साल, 30 साल ही जी पाता है। कितने तो कष्ट से मर जाते हैं, किससे सोच के मर जाते हैं, वेटिंग के लिए मर जाते हैं, इलाज नहीं मिल पाता। पैसे वाले होते हैं, कुछ लड़ लेते हैं, लेकिन क्या जीवन है, हफ्ते में 3 दिन हॉस्पिटल में, एक दिन आराम, जिंदगी ऐसी चली जाती है। तो सरकार से निवेदन है, प्लीज़ कम से कम उनको आर्थिक सहायता दी जाए ताकि वो अपना dialysis टाइम टू टाइम करवाए, अपने परिवार के साथ रह सके। और दूसरा, कितने भी किडनी ट्रांसप्लांट पेशेंट जिनका हो चुका है, उन्होंने जैसे तैसे कहीं ना कहीं से खेत, घर, गाड़ी, घोड़ा, बंगला जो भी था उनके पास बेच बाच के कर्जा लेके उन्होंने किडनी ट्रांसप्लांट करवा दिया है, तो उनको आजीवन मुफ्त उपचार, मुफ्त दवाइयाँ, मुफ्त टेस्ट और मुफ्त डॉक्टर से कंसल्ट, जहाँ भी उनका ट्रांसप्लांट हुआ है, कितने भी कोई भी हॉस्पिटल में। क्योंकि एक डॉक्टर की फीस क्या कहते हैं 500 से लेके 5000 तक की है। इमरजेंसी में आदमी डर के मारे जा नहीं पाता, कहाँ से लाएगा यार 5000 रुपये एक आदमी, 1500 रुपये हमारी डॉक्टर की फीस हम कहाँ से लाएं? महीने 1500 की फीस, 700 रुपये का टैक्स, कितने हो गए 2700 रुपये, और 10-12 हज़ार की दवाई, 15,000 का खर्चा हो गया महीने का। कहाँ से आएगा? कम से कम गवर्नमेंट को 20-25 कोई कार्ड बना दें भैया हमारा। हम ये नहीं चाहते कि आप हमें फंड दो, पैसे दो, हमारा कोई एक कार्ड बना दे, जैसे आयुष्मान कार्ड है, ऐसे एक किडनी पेशेंट का कार्ड बना दे, ताकि वो अपनी दवाइयाँ, अपना इलाज, अपनी देखभाल उस कार्ड के जरिए से मुफ्त में करवा सके। अगर जिन भाइयों को आयुष्मान कार्ड के जरिए dialysis हो रहा है उनको हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत, और जिनको दवाई मिल रही है उनको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आपको कम से कम दवाई तो मिल रही है, हम लोगों को तो कार्ड भी नहीं बन पा रहा। समस्या यही है, वही 6 राशन कार्ड में यूनिटी चाहिए, 2011 की जनगणना में नाम होना चाहिए, या तुम्हारा श्रमिक कार्ड होना चाहिए। कहाँ से लाएं दोस्तों, समझ में नहीं आता। इतने पेशेंट है, कितने पेशेंट हैं, उन ऐसा कोई कार्ड क्यों नहीं बन पा रहा? गवर्नमेंट इसके बारे में सोच क्यों नहीं रही? अभी मैं आपको गूगल पर बताता हूँ कितने पेशेंट हैं इंडिया में। इंडिया में किडनी पेशेंट, दोस्तों, in India it is estimated that the population over 7.8 billion people are living with the chronic kidney disease CKD। 7.8 million, 7.8 million इतने बंदे हैं जो इंडिया में हैं जो किडनी के मरीज हैं, 7.8 मिलियन। क्या गवर्नमेंट के पास इतना पैसा नहीं कि इन लोगों की मदद कर सके? कर सकती है, चाहे तो कुछ भी कर सकती है गवर्नमेंट। और how much is a one kidney in India, इसका जवाब हम नहीं दे सकते क्योंकि रक्तदान अंगदान महादान होता है जिसकी कोई कीमत नहीं होती। अब एक चीज़ और है, बहुत अच्छा क्वेश्चन एक मेरे से पूछा था कि सर उसके पास डोनर है, सब कुछ है, लेकिन वो किडनी ट्रांसप्लांट नहीं करवा सकता, रीजन पैसा नहीं है। तो क्या सरकार ऐसे लोगों की मदद नहीं कर सकती जब उनके पास डोनर है? और कुछ कानून ऐसे बना रखे हैं, पैसे वालों का तो दोस्तों सब कुछ हो जाता है, आप ये मान के चलना, चाहे उनके पास डोनर हो या ना हो, वो सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन एक आम आदमी, एक गरीब आदमी, एक कहें या कह सकते हैं कि एक ऐसा आदमी जिसके पास महीने की इनकम ही 15 से 20 हज़ार रुपये हो, अगर वो किडनी पेशेंट बन गया तो सोचो उसका जीवन कैसे बीतेगा यार। सोच कर इतना तकलीफ होती है, क्योंकि जिनको ये बीमारी नहीं है उन्हें तो पता नहीं है, और जो इस बीमारी में जूझ रहे हैं उन्हें पता है कि जीवन क्या है। किडनी ट्रांसप्लांट के बाद भी लाइफ सिक्योर नहीं होती, वो भी टेंशन में जी जाते हैं पूरी ज़िंदगी अपनी। और जो लंबा जीते हैं उनके पास फाइनेंशियली सपोर्ट है, हर चीज़ से सपोर्ट मिलती है। मैं यूपी से हूँ, यूपी गवर्नमेंट कोई ऐसी स्कीम को नहीं ला सकती? अरे छोटे छोटे कस्बों को जोड़े, छोटे छोटे शहर को जोड़ जोड़ के ऐसी स्कीम आ सकती है। गवर्नमेंट चाहे तो सब कुछ हो सकता है दोस्तों, और सरकार चाहे तो कुछ ना करे। बीपीसीएल कार्ड के लिए डायलिसिस कवर होता है भैया, जो फिर वही क्वेश्चन, वही दिमाग खराब वाली बात करते हैं। बीपीएल कार्ड नहीं है तो कैसे डायलिसिस नहीं करवाएगा आदमी? और ये कहाँ होता है ये मुझे समझ में नहीं आता। इसका भी मैं छानबीन कर रहा हूँ, इसके ऊपर भी एक दिन वीडियो बनाऊंगा। मैं बाहर निकलता हूँ तो मैं बस यही काम मेरा रहता है, पूछना लोगों से।
आयुष्मान कार्ड में कौन कौन सी बीमारी कवर होती है आपको पता है? ये भी नॉलेज होनी चाहिए बहुत है।
According to ABP News, इन बीमारियों का होता है मुफ्त इलाज।
अब देखो अकॉर्डिंग टू एबीटी न्यूज बताते हैं सीधा, है ना।
इस योजना के तहत अस्पताल में भर्ती होने की स्थिति में कोरोना, कैंसर, गुर्दा रोग, हृदय रोग, डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया, dialysis, घुटना व कूल्हा प्रत्यारोपण, संतानता, मोतियाबिंद और अन्य चिन्हित गंभीर बीमारियों का निःशुल्क उपचार इस योजना के तहत किया जाता है।
<laughs> सोच रहे हो, ये बताते हैं हमारी पता है, लेकिन कहाँ होता है किसी को नहीं पता। सीधा लिख दिया, इस योजना के तहत अस्पताल में भर्ती होने की स्थिति में कोरोना, कैंसर, गुर्दा रोग, हृदय रोग, डेंगू चिकित्सा, मलेरिया, घुटना, कूला निःशुल्क उपचार के तहत किया जाता है। कोरोना, कैंसर, गुर्दा, हृदय, dengue, chikungunya, malaria, dialysis. Dialysis private में ये कहाँ हो रहा है भैया, हमें बता दो जरा, और किस किस का हो रहा है ये भी बता दो हमें। मेडिसिन मिलती है क्या डायलिसिस पे उन्हें जो डायलिसिस इस कार्ड से करवा रहे हैं? नहीं, मैंने शुरू में बता दिया था 4-5% होंगे जिन्हें मिल रहा है, बाकी अपनी जेब से अपने खर्चे पे सब कुछ कर रहे हैं। तो दोस्तों कहने को तो बहुत कुछ है, सरकार से बहुत क्वेश्चन है, लेकिन फिर कभी कहेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।